नमस्त दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और आज का अपनी इस वीडियो में हम न्यूहप्स के शुद्ध हिमालन शिलाजित की खासेतों पर बात करेंगे जानेंगे कि इसे किन तकलिफों में और कैसे इस्तमाल किया जाता है और हम एक बहुत ही जरुरी फ्रेक्टर पर बात करने वाले हैं जो शिलाजित लेते वक्त ध्यान में रखना बहुत ही जरुरी है क्योंकि लोग शिलाजित तो यूज़ करते हैं लेकिन कुछ important बातों का धान नहीं रख पाते जिससे उन्हें शिलाजित के सेवन से अच्छे फाइदे नहीं दिखाई देते तो पूरी और सही जानकारी के लिए आप इस वीडियो को अंतर तक जरूर देखते रहें दोस्तों जैसे कि आपको पता है शिलाजित एक प्रकुर्दिक पदाब्द है जो मुख्य रूप से हिमालयन परवल शुंकला में पाया जाता है ये अपने बल्यन, रसायन और कामोत्यचक गुणों के लिए जाना जाता है सदियों से शिलाजित धातों की कमजोरी को दूर करने के लिए दिया जाता है यानि एक टाइम प्रूवन परवमस बूस्टर है शिलाजित एक बहुत ही इफेक्टिव इम्मिन बूस्टर भी है जो बार-बार होने वाली सिजनल बीमारें से लड़ने में आपकी इम्मिनिटी के मदद करता है शिलाजित एक बलकार्क, खिशर यानि टीपी जी स्वास्ता में जो कमजोरी आती है उसके लिए काम करता है ये श्वास ये अस्थमा, ज्वर और प्रमेह यानि डायबिटेस और उसमें होने वाले कॉम्ट्रिकेशन में भी बहुत ही उप्योगत देखा गया है ये श़र के साथ साथ मांसिक स्वास्ते के लिए भी उप्योगी है बार-बार होने वाले स्ट्रेस और तनाव से छुटकारा पाने में शिलाजित के सेवन से काफी अच्छी मदद मिलती है शिलाजित का सबसद उप्योग वो लोग करते हैं जो लोग ठकान, कमजोरी और बुढ़ापे को दूर रखकर अपनी यौर्ण शक्ति को बढ़ाना चाहते हैं जो लोग लोड टेस्टेस्वान से जूज रहे हैं उनके लिए भी शिलाजित एक उत्तम टॉनिक है इससे स्टैमिना बूस्ट होता है तो जो लोग जिम करते हैं उनके लिए भी ये एक बेस्ट परफामस बूस्टर ऑप्शन है इससे वेदे की गुनवत्ता भी बढ़ती है और संभोग शक्तिकल भी ये काफी अच्छा माना चाता है ये शरीर की अत्रिक्त चर्वी को कम करने में भी काफी मर्दगार है और इसलिए मोटा पेसे जूज रही लोगों में भी ये काफी लावधाई देखा जाता है तो अब जानते हैं न्यूहप्स के शिलाजित खासियत क्या है न्यूहप्स का शिलाजित मुख्य रूप से हिमालयन पर शुंखला के पहाडों से 18,000 फीट की उचाई से सोर्स किया जाता है ये शिलाजित आयरिद्मे वर्णित वीधियों से शुद्ध किया गया है जैसे की अगनितापी प्रोसेस है ये इस वीधि से purify किया जाता है जो इसके natural nutrients को कम होने नहीं देता सुर्यतापी होने के वज़े से ये शरीर में बहुत ही जल्दी से absorb भी हो जाता है ये शिलाजित resin form में आता है जो शिलाजित का सबसे pure form है resin form में होने के वज़े से आप इसे गुंगुने याने लुकवाम पानी में या दूद में आसानी से घोल कर ले सकते है इसे दूद में घोल कर लेने से ये बौडी में बहुत ही जल्दी absorb हो जाता है और इसके फाइदे भी जल्दी देखने को मिलते है शिलाजित खनी जो, कार्बनिक योगी को और अन्य पदार्थों का जेटल में इसरण है हाला कि शिलाजित के कुछ प्रमुक घटकों में फुल्विक एसिव, हुमिक आसिव, आईरन, जिंक और कॉपड ये से खनी शामिल होते है न्युहरब्स के शिलाजित में 60% से जादा फुल्विक एसिड पाया जाता है जो शिलाजित की result को improve करने में helpful होता है तो बात करते हैं कि शिलाजित को लेने का सही तरीका क्या है शिलाजित को गुनगुने में दूद में घोल कर लेना ही इसे लेने का सबसे अच्छा तरीका होता है आप चम्मत से थोड़ा मटर दाने जितना शिलाजित निकाल कर अंदाजन दोसों में दूद में घोल कर सुबह खाली पेट ले सकते हैं चाहे तो इसे हलके breakfast के बाद भी लिया जा सकता है अब बात करते हैं कि इस शिलाजित को लेने से क्या कुछ तकलिफे हो सकती है तो नॉर्मल डोस से इसे लेने से शिलाजित से कोई भी तकलिफे नहीं होती लेकिन यदि आपको blood pressure के तकलिफ है या और कोई chronic बीमारी है तो आपको आपके doctor के सला से ही शिलाजित लेना चाहिए दोस्तों बहुत से लोग शिलाजित लेते हैं लेकिन उसे लेते वक्त परहेत का ध्यान बिलकुल ही नहीं रखते नौनश के साथ या दारू के साथ भी इसे लेते हैं भरपिट खाना काके रात में दूद के साथ भी इसे लिया जाता है और ये बहुत ही गलत बात है इस ते शिलाजित के फाइदे तो नहीं मिलते लेकिन इसे और नुकसान भी हो सकता है शिलाजित लेते वक्त हमेशा ये बात ध्यान में रखे कि आप किसी भी प्रकार का कोई भी नशा नहीं कर रहा है ना तंबाखो, गुटका, ना बियर, ना विसके कुछ भी नहीं और खाने में तीखा मांसार भी ना के वरावर ही लेना चाहिए ना ही आपको भरपेट खाना खाने के बाद इसे लेना है इन बातों को ध्यान में रखकर उपर कही गई वीदी से अलप मात्रा में लिया आएगा शिलाज भी आपको बहुत अच्छा फाइदा देगा और ये परमरसायन है तो दोस्तो ये थी जानकारी न्यूहर्प्स के शुद्ध हिमालयन शिलाजित की यदि आपको इसके बारे में और कुछ जानकारी चाहिए तो हमने इसका लिंक नीचे डिस्क्रिशन दे दिया है आप चाहे तो वहाँ से इसके बारे में और जानकारी ले सकते हैं तो दोस्तों मैं आशा करते हैं कि ये जानकारी आपके जरूर काम आएगी आपके आज के इस वीडियो से समन्दित या और और हेल्ट से समन्दित कोई भी प्रश्म है तो आप मुझे नीचे कमेंड लख ने जरूर लिए सकते हैं मैं स्वयम उनके उत्तर दूगा दोस्तों वीडियो को लाइक करना बिलकुल ना भूले और हाँ आपने ग्रूप्स में इसे जरूर शेयर करें चैनल को सब्स्क्राइब करके बेल आइकाउन को दबाना भी बिलकुल ना भूले बहुत ही जलती फिर्ज से मुलाकात होगी एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक है